शहर के तीसरी आँख हुई बंद यह खबर आपकी आँखे खोलने के लिए काफी है जी हाँ जैसा कि आप बस पर लिखा हुआ पड़ते हैं कि सवारी अपने समान की खुद जिम्मेदार है इस समय शहर कभी यही हाल है जहां पिछली सरकार ने चेन स्नैचिंग और चोरी की घ वावाई वटोरी थी सरकार के बदलते ही मुर्जावे तेज आंधी और तुफान को जेल कर ये कैमरे तूट कर लटक गए और कहीं नीचे जुके हुए हैं तो कहीं गिरे हुए जिसके कारण शहर की सुरक्षा विवस्था रामभरों से ही नजर आ रही है क्योंकि इन कैमरो का कोई वारिस नहीं है और यही एक बड़ा कारण है कि शहर के अंदर चोड़ी की घटनाएं लगातार बढ़ रही है अब इस विशे पर कोई भी पुलिस करमचारी बोलने को तो तयार नहीं है क्योंकि हर कोई अपना पला जाड़ते नजर आओं आपकी क्या रहा है कमेंड बोकस पर जरू बतान